बाबा साहब ने हमें जो बारहवीं प्रतिज्ञा दिलाई, उस बारहवीं प्रतिज्ञा में उन्होंने कहा है कि मैं दस पारमिताओं का पालन करूँगा। ये दस पारमिताएँ क्या हैं? दस पारमिताएँ, जितना मैं समझ पाया हूँ वो बताने का मैं प्रयास करता हूँ कि जो भगवान बुद्ध का रास्ता है, ज्ञान का मार्ग है, हम उस ज्ञान के मार्ग को पूर्णता तक पहुँचा पाएँ, समझ पाएँ, जान पाएँ और अपने जीवन में उतार पाएँ, उसके लिए ये दस पारमिताएँ हैं। एक तरह से आप समझें कि दस नियम हैं जिनके तहत हम अपने जीवन को अच्छा बना सकते हैं, धर्म के मार्ग पर ले जा सकते हैं और धर्म के मार्ग पर चल सकते हैं। तो दस पारमिताओं में पहली पारमिता है निष्क्रम्य, यानी कि निष्क्रमण। अगर सीधे शब्दों में कहें तो कहें कि अगर आप अपना घर बार छोड़कर संन्यासी बन जाएँ और परिवार से, गृहस्थ से कुछ मतलब न रखें, तो वो जो पल होता है, जो वो जो क्षण होता है, वो जो समय होता है, निष्क्रमण, हम निकल गए घर से, उसे निष्क्रम्य कहा जाता है। और ज्ञान के मार्ग पर चलने के लिए ये बहुत जरूरी है। तो जैसे भगवान बुद्ध का बताया हुआ रास्ता है, और आज के समय में जो भगवान बुद्ध का रास्ता उस पर बिल्कुल शुद्ध रूप में जहाँ समझाया जाता है वो विपश्यना केंद्र हैं, जो परम पूज्य आचार्य श्री सत्यनारायण गोयंका जी द्वारा स्थापित हैं। दुनिया में लगभग एक सौ पैंसठ से ज्यादा केंद्र ऐसे चल रहे हैं और वहाँ पर भगवान बुद्ध की शिक्षाओं को शुद्ध रूप में लोगों को बताया जाता है, उस पर अमल कराया जाता है। क्योंकि भगवान बुद्ध ने बहुत साफ शब्दों में कहा है कि किसी भी बात को इसलिए नहीं मानो कि कोई आपके घर का बड़ा कह रहा है, किसी भी बात को इसलिए नहीं मानो कि आपका कोई गुरु कह रहा है, किसी भी बात को इसलिए भी मत मानो कि कोई धर्म का बड़ा पदाधिकारी कह रहा है या कोई धर्म गुरु कह रहा है। किसी भी बात को तभी मानो जब आप स्वयं अनुभव कर सको और अपने अनुभव के आधार पर आप ये कह सको कि ये सही है, ये गलत है और ये बहुजनों के सुख के लिए है, उनके कल्याण के लिए है, तभी आप उसको मानो और अपनाओ। तो ये जो नैष्क्रम्य है वो इसीलिए है कि जब हम गृहस्थ से दूर होते हैं और केवल ज्ञान के मार्ग पर चलते हैं, उसके लिए ये बहुत जरूरी है। तो निष्क्रमण जो है, नैष्क्रम्य, ये पहली पारमिता है। घर से दूर हमें जाना ही पड़ेगा। जैसे तथागत गए, उन्होंने तपस्या की, उन्होंने घोर तपस्या की, उसके बावजूद भी नहीं हुआ, लेकिन उसके बाद में फिर उन्होंने बोध गया में एक साथ बैठ के मन को, चित्त को एकाग्र करके जब ध्यान किया, तब उन्हें जीवन का ज्ञान प्राप्त हुआ। तो घर से बाहर निकले तभी नैष्कर्म्य का मतलब यह है। जो दूसरी पारमिता है वो शील की है। शील की पारमिता जो है बहुत महत्वपूर्ण है। अगर कहा जाए तो बौद्ध धर्म का आधार ही शील है। और शील को हम कह सकते हैं, शील के वैसे तो कई अंग हैं, लेकिन सभी के लिए पालन करने के लिए पांच अंग बताए हैं। जैसे मैं आपको उसे बताने का प्रयास करता हूं। जो शील के पांच अंग हैं उसमें यह है पाणातिपाता वीरमणि सिक्खा पदंग समाधियामी, यानी कि मैं किसी भी प्राणी की हिंसा नहीं करूंगा। दूसरा, अदिन्नादाना वीरमणि सिक्खा पदंग समाधियामी, मैं चोरी नहीं करूंगा, यानी किसी की भी चीज को बिना उसके, उससे मांगे हुए, उसकी अनुमति के बिना लूंगा नहीं, चोरी नहीं करूंगा। तीसरा जो शील का गुण है, शील का जो अंतर्गत आता है वो है कामे सुमिच्छाचारा वीरमणि सिक्का पदंग समाधियामी, यानी कि मैं विषय भोग में, काम वासना में कभी भी लिप्त नहीं रहूंगा, उससे दूर रहूंगा। चौथा जो शील का अंग है वो है मैं कभी भी झूठ नहीं बोलूंगा। मूसा वादा वीरमणि सिक्खा पदंग समाधियामी, यानी मैं कभी भी झूठ नहीं बोलूंगा। जो पांचवा शील का अंग है वो है कि सुरा मेरे मज्ज पमादट्ठाना वीरमणि सिक्खा पदंग समाधियामी, यानी कि मैं कभी भी शराब इत्यादि नशीली चीजों का सेवन नहीं करूंगा, उनसे दूर रहूंगा। तो बौद्ध धर्म की ये आधारशिला है। हालांकि भिक्षुओं के लिए तो और भी ज्यादा हैं, पर मूल रूप से ये पांच शील के सिद्धांत हैं। इन शीलों का पालन करना बहुत जरूरी है। और जब विपश्यना में आप जाते हैं तो इस शीलों का पालन पहले ही दिन से जब शुरू होता है आपको कराया जाता है। और इन शीलों का पालन जब पूरी कठोरता के साथ किया जाता है तभी हम धर्म के मार्ग पर आगे चलते हैं, क्योंकि ये बड़ी बाधाएं हैं। हम झूठ बोलेंगे, हम चोरी करेंगे, हम काम वासना में लिप्त रहेंगे, तो ये सारी की सारी बाधाएं हैं जो धर्म के मार्ग पर हमें चलने नहीं देती। इसलिए इन शीलों का पालन करना, कठोरता से पालन करना बौद्ध धर्म में नितांत आवश्यक है, तभी हम ज्ञान के मार्ग पर आगे चल पाएंगे।
तो दूसरी जो पारमिता है वो शील की पारमिता है। तीसरी पारमिता है वो वीर्य की, यानी प्रयत्न हमें करना है। हमारा प्रयत्न बिल्कुल ईमानदार होना चाहिए, लगातार होना चाहिए और बिना प्रयत्न के हम, हमारे लिए संभव नहीं है। चाहे कैसी भी बाधाएँ जीवन में आए, रास्ते में आए, लेकिन हमें अपना प्रयत्न लगातार जारी रखना चाहिए, तभी हम उस मार्ग पर पहुँच पाएँगे। जो हमारा चौथा जो पारमिता है वो प्रज्ञा की पारमिता है। जैसा मैंने आपको बताया, जो धर्म के आठ अंगों में मैंने प्रज्ञा के विषय में बताया, प्रज्ञा का मतलब है निर्मल बुद्धि, बिल्कुल शुद्ध बुद्धि। कहीं भी आपके मन में किसी भी तरह का कोई भी संशय नहीं होना चाहिए, कोई संदेह नहीं होना चाहिए। जो बात जैसी है, जो चीज जिस रूप में जैसी है प्रकृति में, आप उसको उसी रूप में समझें और बिना किसी भी चीज से विचलित हुए, समता के भाव में स्थापित होते हुए आप जीवन के मार्ग पर चलते चले जाएँ। सुख दुख से, काम से, क्रोध से, मोह से, लोभ से आप कभी भी विचलित ना हो। यही धर्म का मार्ग है और ये प्रज्ञा से ही संबंध है, संबंधित है। और प्रज्ञा ये सारे रास्तों पे चलने के बाद ही हमें मिलती है और प्रज्ञा ही वो दृष्टि है जो हमें सही और गलत का फर्क दिखाती है। इसके अलावा जो पांचवी पारमिता है वो शांति की। शांति की पारमिता की शांति का मतलब है सहिष्णुता। जब आप जीवन में चलते हैं, जरूरी नहीं है कि सब लोग जैसा आप सोचते हो, जैसा आप करते हो, वैसे ही सोचते करते हो। हर व्यक्ति का सोचने समझने का तरीका अपना है, हर व्यक्ति के सोच काम करने का तरीका अपना है, जीवन जीने की जो उसकी प्रणाली है वो बिल्कुल अपनी अलग है, हर एक का आचरण अलग है। तो हमें इससे विचलित नहीं होना चाहिए। हम सभी के साथ में रहते हैं, परिवार में भी हम सब लोग साथ में रहते हैं, एक विचारधारा के नहीं होते। इसी तरह से समाज में भी हैं। और जब हम धर्म के मार्ग पर चल रहे हों तब भी ये सारी चीजें होती है। तो हमें कभी भी इन सबसे विचलित नहीं होना चाहिए, हमें सहिष्णु होना चाहिए कि ठीक है, जो व्यक्ति जितना जानता है, जितना समझता है, जो उसकी प्रक्रिया उस तरह से वो जिएगा करेगा, हमें उससे असहिष्णु होने की जरूरत नहीं है। इसके आगे जो पारमिता है वो उपेक्षा की पारमिता है। उपेक्षा का मतलब है कि कोई चीज किसी भी तरह की हो रही हो, लेकिन हमें उन सबसे विचलित नहीं होना, उसकी उपेक्षा करनी है। कोई जरूरी नहीं है कि हमारे ही हिसाब से सब कुछ हो। तो जैसा हो रहा है हमें सिर्फ उससे, उस पर ध्यान देना है, धर्म के मार्ग पर चलते हुए जो हमारे कल्याण का रास्ता है। तो कोई और भी चीज हो, हमें उन सब की उपेक्षा करते हुए आगे चलना है। जो इसके आगे और जो हमारी पारमिता है वो पारमिता है हमारी क्षमा की। हमें क्षमाशील होना चाहिए। कहीं भी कोई भी हो, किसी व्यक्ति से कोई गलत बात हो जाए तो एकदम हमें उसकी प्रतिक्रिया नहीं देनी चाहिए, हमें क्षमाशील होना चाहिए।
क्षमा एक बहुत बड़ा इंसान का गुण है। जो व्यक्ति क्षमा कर सकता है वो जीवन में निश्चित रूप से धर्म के मार्ग पर चलता है, आगे जाता है। इसके अलावा जो हमारी एक और पारमिता है, वो पारमिता है हमारी दान की पारमिता। देखिए, दान देना हमेशा हर समय एक अच्छा गुण इंसान का कहा गया है और हमें भी जितना भी हो सके ग्रस्त व्यक्ति को जितना भी अपना वो काम करने के बाद, अपने परिवार का भरण पोषण करने के बाद जो कुछ भी हो, थोड़ा हो ज्यादा हो, ये महत्वपूर्ण नहीं है। महत्वपूर्ण है उसकी नीयत कैसी है दान देने की, तो उसे दान जरूर देना चाहिए। और उसे ये जरूर मालूम होना चाहिए कि भाई मैं भी जैसे विपश्यना केंद्र में जाते हैं तो वहां आपसे कुछ नहीं मांगा जाता, न लिया जाता। विपश्यना में जो भी लोग अपनी इच्छा से दान दे के जाते हैं लोगों के कल्याण के लिए, उसी पर सारे विपश्यना केंद्र चलते हैं। और आप भी जो देना चाहें तो इंसान जब दूसरों के दिए गए दान पर अपना जीवन यापन करता है तो वही दान की जो जो एक गुण है वो भी इंसान में होना चाहिए कि मैं किसी के दान पर आज इतने समय तक मेरा जीवन चला है, मैं जिया हूं, तो मैं भी ऐसा कुछ दान दे के जाऊं ताकि वो व्यक्ति जो है, जो आने वाले लोग हैं, वो भी धर्म के मार्ग पर चलें, उनका भी कल्याण हो सके। मैं इसमें एक आपको छोटा सा बताना चाहूंगा कि भगवान बुद्ध के समय अनाथ पिंडक एक बहुत बड़े व्यापारी थे, बहुत उनके पास धन दौलत थी। एक समय वो भगवान बुद्ध के संपर्क में आए और भगवान बुद्ध के संपर्क में आने के बाद उन्हें लगा कि ये तो सबके कल्याण का रास्ता है और ये सब कुछ अगर भगवान बुद्ध मेरे यहां श्रावस्ती, क्योंकि अनाथ पिंडक श्रावस्ती के रहने वाले थे, श्रावस्ती में अगर भगवान बुद्ध आके लोगों को ज्ञान दें तो बहुत लोगों का भला होगा, लेकिन उसके लिए भगवान बुद्ध के लायक कोई जगह होनी चाहिए। तो अनाथ पिंडक वहां आए श्रावस्ती में। श्रावस्ती में आके उन्होंने देखा कि क्या ऐसी जगह हो सकती है जो भगवान बुद्ध के लायक हो, रहने के लायक हो। तो उन्होंने देखा कि वहां के उस समय राजकुमार थे जेत, जेत राजकुमार जेत थे, उनका एक वन था जिसे जेतवन कहा जाता था, तो वो सबसे खूबसूरत था। तो भगवान बुद्ध ने कहा कि भाई ये जगह उनके, अनाथ पिंडक जी ने कहा कि ये जगह भगवान बुद्ध के लायक हो सकती है। उन्होंने राजकुमार जेत से बात की तो उन्होंने कहा कि भाई वो बेचना नहीं है मुझे, लेकिन अनाथ पिंडक ने कहा नहीं नहीं आप दाम बताओ। तो राजकुमार जेत ने कहा कि यार इसको थोड़ा इस तरह से दाम बताता हूं ताकि ये जो है खरीद नहीं सके और ये चला जाए, ये ना समझ है अभी। तो उन्होंने कहा कि भाई इसका दाम है कि पूरा जो ये जगह है इस पे सोने की आपको जो है मुद्राएं बिछानी पड़ेंगी, ये इसका दाम है। तो कह रहा ठीक, ओके। उन्होंने कहा कि भी ठीक, तुम्हारा हमारा सौदा पक्का। और उसके बाद में अनाथ पिंडक घर गए, अपने गोदामों से सोना निकाल के लाके और उन्होंने बिछाना शुरू किया जेतवन में, जहां तक भी लाए जा गाड़ी भर के लाएं और बिछाना शुरू करें, गाड़ी भर के लाएं और बिछाना शुरू करें। तो राजकुमार जेत ने कहा कि यह आदमी पागल हो गया है, क्या कभी किसी जमीन का इतना भी दाम हो सकता है? तो उन्होंने कहा कि भाई ये इतना दाम नहीं हो सकता, मैंने तो इसलिए कहा, ये दाम बताया ताकि तुम कि भाई नहीं कुछ नहीं, तुम्हारा मेरा सौदा हो गया। और उस समय ये व्यवस्था थी कि अगर एक बार किसी व्यक्ति ने कीमत बता दी और खरीदने वाले ने उस कीमत को स्वीकार कर लिया और उस कीमत को वो देना उसने उसको दे दिया तो फिर वो मुकर नहीं सकता। तो लाला के सोना और बिछाने लगे। उन्होंने कहा कि भाई ऐसी क्या बात है, जमीन की कीमत इतनी नहीं होती कि नहीं तू नहीं जानता इसकी कीमत क्या होने वाली है, कि क्या होगा। कह रहे यहां पे भगवान बुद्ध आएंगे, ज्ञान देंगे, लोगों का कल्याण होगा, दुखों से मुक्ति मिलेगी, ये तो अनमोल है। तो कह रहा अच्छा बस बस रुक जा भाई रुक जा, जितना तूने कर लिया बाकी का मेरी तरफ से। तो जितना अनाथ पिंडक उस समय तक बिछा चुके थे सोना वो हो गया, और उसके बाद बाकी का था वो राजकुमार जेत ने उनको दान में दिया। और उसके बाद भगवान बुद्ध वहां आए और फिर श्रावस्ती में जेतवन विहार बौद्ध धर्म का एक बहुत बड़ा ज्ञान का विहार बना और भगवान बुद्ध ने वहां आके लोगों को ज्ञान दिया। केवल यही बात नहीं, जब सब कुछ, क्योंकि वो अनाथ पिंडक भगवान बुद्ध की शिक्षाओं से इतने अंदर तक चले गए थे, इतना प्रभावित हो गए थे कि उसके आगे फिर उन्हें कुछ दिखा नहीं। तो उन्होंने उसके बाद में अपना सब कुछ धर्म के नाम पर दान कर दिया। और एक समय स्थिति ऐसी आ गई कि कुछ भी नहीं रहा उनके पास। तो तब जब भगवान बुद्ध शिक्षा दे रहे होते लोगों को, तो जब भी वो जाते तो कुछ ना कुछ लेके जाते, क्योंकि गृहस्थ का धर्म है कि जब भी जाए, धर्म के स्थान पर जाए तो दान जरूर दे। तो और भी कुछ नहीं तो एक बार समय ऐसा आया कि अपने पेड़ की मिट्टी वो लेकर गए कि आज मेरे पास ये है, मैं यही दूंगा और उस किसी भी पेड़ के नीचे जाके डालूंगा, और ये यहां की मिट्टी बहुत उपजाऊ है। तो इस भावना के साथ कि भाई जिस पेड़ के नीचे पड़ेगी वो पेड़ भी खूब फले फूले फलदार हो, और उसके नीचे भी अगर एक व्यक्ति भी बैठकर ज्ञान प्राप्त कर सके तो मेरा जीवन सफल हो गया, धन्य हो गया। तो दान की जो महिमा है, दान जो है वो इस तरह से है, इतनी महान है दान की महिमा। ये इस तरह से दस हमारी पारमिताएं हैं। धीरे धीरे एक एक करके सब भगवान बुद्ध, सब बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर ने बताई।